जैश्रादे आज दुपेर बात से अनेक जिग्यासाएं आ रही हैं काफी का तो समाधान किया आप मैं एक वोईस्नोड बना रहा हूं रवी वार को एक आदशी है समबार को प्राते सुरियोदय से नो बजे तक उसका पारण होगा बहुत से वैश्नव समबार को ये श्रामण के समबार हैं तो व्रत रखते हैं अब हम तो रखते नहीं हैं आपको बताएं सही बार हमें तो पता नहीं है समबार का व्रत कैसे रखा जाता है क्या होता आ इसमबार के व्रत में, क्या खाते हैं, क्या नहीं खाते हैं, लेकिन आप जो भी करते हूं, उस दिन एक आदरशी के पारण के समय, चगनच जी का जो चावल परशादी होता है, आप एक चावल मुख में डालके जल पी ले एक आदशी का पारण हो जाएगा और वो एक चावल का दाना अंदर जाना खाना नहीं माना जाएगा क्योंकि इतना कनतों आपके दानतों में भी होते हैं अब आप कहें कि हमारे पास चावल का दाना कहां से लाएंगे आसपास कोई जगनात मंदिर हो इसकोन हो सब जगे मिल जाएगा पांगिये वेस्टमों से यदि निष्ठा है पारण में और वत्त में तो कोशिश करिए घर बैठे तोड़ी जोला भर जाएगा कोशिश करिए मिल जाएगा फिर भी कहीं ना मिले तो एक चुटकी कोई भी अन्न खाले कोई भी ऐसा प्रशादी अन्न ठाकुर जी का बिस्कुट वगेरा नहीं घर के चावल चार दाने जगनात जी को ठाकुर को भोग लगा दे और एक चावल का दाना खाले उसमें से या कोई आपके पास एक आशी के अतरिक अन्न का कोई प्रशाद रखा हो जो अपने ठाकुर का लगा हुआ हो एक चुटकी भर प्रशाद अन्न का अपनी जिव्या पर डाल दे और जल पीले दूद पीले चाई पीले जो भी आपने करना है तो एक आशी का पारण हो जाएगा और जो आप सौंबार का वृत रखते हैं वो आप अपना जैसे रखते हैं वैसा रखिए मुझे नहीं मालूम वो वृत कैसे क्या किया जाता है क्यों रखा जाता है क्या करते हैं क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं वो आपको जैसा करना वैसा आप करिए, हाँ इतनी बात पक्की है, तो सोमबार के वृत में एक चावल का प्रशादी दाना खाने से पारण करने के लिए, उद्देश वहां खाना नहीं है, उद्देश सोमबार के वृत का अपमान नहीं है, उद्देश एकादशी का सम्मान है, और एकादशी का व मत है जरूरी नहीं आप मानें आपको अच्छा ना लगे तो बिलकुल मत मानी और अपना इंतजाम अपने आप कर लीजिए जो भी आपको अच्छा लगे मेरे मत में जहां तक मैं जितना जानता हूं मेरे पास यही समाधान है यह आप कर सकते हैं जै शीरा दे जैनिताई झाल